चनरले हम किचन में सेलिंग या वॉल फैन नहीं लगा पाते हैं क्योंकि वह आपके गैस के साथ इंटर्फियर करता है उस वज़ा से हम नहीं कर पाते हैं और हमारे जो लेडिस है घर की वह सक्रिफाइस करके उस पसीने में और उस गरवी में आना पनाते रहते हैं तो आज हम हम ऐसे चीज लेकिया है जो आपको काफी मदद करेगी अच्छा कूलिंग भी देगा और साथ ही आपके कैस को भी कोई इशू नहीं होगा तो चलिए आज देखते हैं क्रॉम्टन का किचन फैन देखते हैं आज इसके एंबॉक्सिंग और इसको फुचर में योज़ करके आ किलाला हम इनिशली इसको आउन करके देखेंगे कितनी हवा देता है और कैसा इसका परफोर्मेंस है कंब करते हैं तु यह रहा दोस्तों कख्स क्रॉम्टन के एर बड़ी कीचन फैन का या फोटोनलीह को आप वाल पे आएवशा कर सकते हैं औरयोनकेर इसको अइसे जाम अगिरा आपर कर बेन्राई है string यह फुच्छी अची कंपणी है याने मेडिन इंडिया है हर चीज ओड़े ऐसा हवा नहीं मिलेगा सॉफ्ट एर फ्लो मिलेगा तो किचन के लिए इंपॉर्टेट है मैक्सिमम पोल्टाबिलिटी है आप उठा के कहीं भी इसको किचन में काम नहीं वा तहीं और भी यूज कर सकते हैं इजी मेंटिनेंस है क्लीनिंग वगरे के लिए इजी है चिल्रून के लिए सेफ है आपको प्लोवर की तरह बैंट मिलेंगे उपन करके आप परचिस दिए इस्टेंड भी जमीन पेश कर सकते हैं खड़ा कर सकते हैं और इस्पेस क्रूव अगरा भी मिले हैं वाल मांट करने क अगरा काफी सारे दिये हुए दोस्तों वारा फैन आप देख सकते हैं पर क्रॉम्टन का लोगो है सामने कार की तरह बिल्कुल वेंट दिया हुआ है लेंग भी काफी अच्छा है प्लग इसका इस तरीकी है कहीं भी लग जाएगा इंस्टॉलेशन मैनुएल और वारंटी क दो साल की वारंटी है इसके अंदर काफी ज्यादा डीटेल दी हुए है इसमें पीछे फिल्टर हो गए रभी दिया हुआ है जिसको बीच वीच में साफ करना होगा आपको बिल्कुल एसी स्प्लिट एसी के इंडोर यूनिट की तरह इसको बनाया गया है आप यहां पे दे लेटर ब्लोर स्पीड को कम जाधा करने के लिए तीनी स्पीड दिये हुए है और वन टू अन्ट्री लो मीडियम अन हाई तो काफी अच्छा डिजाइनिंग किया हुआ है इसने वह आपको ओल मांट करने के लिए यहां पे इस पेस दिया हुआ है अगर आप इसको वर्टि करते हैं वर्टिकली साइस की बात करें तो बहुत जादा बड़ा या बहुत जादा चोटा नहीं है ठीक सा है अगर आप इसको वर्टिकल इंस्टॉल करते हैं तो आपको यह ऊपर मिलेगा रेगुलेटर और इस तरीके से इसका कुछ लोग है तो अपिना जिसे देरी के हम करते हैं तो यह आप देख सकते हैं तो यह सारी चीजें इंस्ट्रक्शन फॉर क्लीनिंग दे फिल्टर आप यहां पढ़ सकते हैं पॉस करके मैं अभी फिलाल इसको करके देखने में ज्यादा इंट्रेस्टेड हूं एक बात और अच्छी है दोस्तों कि आप यहां पे फि अच्छी चीज है इस मामले में भी कि यह एर को फिल्टर भी करता रहेगा साथ तो हमने प्लग इंद कर दिया है बहुन करके देखते इसको अभी वन में चल रहा है और आप साउंड सुन सकते हैं तो इस रुमा से एर दिखाता हूं तो यह वन स्पीड है थी करके देखते हैं ती में आपको एक यह एर मिल जाएगा इतना तो उसका हार्श एर नहीं आएगा आपको एक जगह पर नहीं लगेगा वेंटिलेशन होता रहेगा मतलब रूम में काफी ठंदक सी महसूस होते रहेगे वेंटिलेशन होने के बज़ा से एकदम साइलन नहीं है लेकिन काफी मिनिमल साउंड है इसमें 3500 रुपए के लायक तो नहीं है लेकिन एक से 2000 रुपए के अगर पीच आपको मिलता है काफी साइंच चीज है आप बहुत ध्यान से देखेंगे तो ये वाला जो बाहर वाला पॉर्शन है ये स्विंग हो रहा है आप देख सकते हैं स्लो स्विंग है हार्श कुछ भी नही अगर आपको 1000 के आसपास मिलता है 1000 से 2000 के वीच तो बहुत अच्छा प्रोडक्ट है आपके इस्पेशली किचन के लिए क्योंकि किचन के लिए ज्यादा आप्शन्स अवेलेबल नहीं होते हैं इसका डीटेल रिव्यू हो सकता है हम फ्यूचर में बनाएं जब इसको काफी तो लोगे और यहां पर If ऐसे ऊत्ली करने के लिए यहां पर अपर खीडी डीचेश कर लिए जो को क्ली रहता है इसको औरके भिपन कर केा थे जुकि आपको प्लोब और कुछ सहाफ है क्योंकि तो यह ब्लोवर कुछ इस तरीके से अग्म को हवा देता है आप यहां पर देख सकते हैं माउंट करने के लिए भी कुछ ऐसे सरी इसमें देनी चाहिए जो नहीं मिला है मुझे तो आप अपने पैकेज में कंफर्म करने के यह वाल माउंटिंग ब्रैकेट और नकल जॉइंट जो की वर्टिकल और होरिजोंटल दिवाल में माउंट करने कामाता है वो आपको मिले में भीचे तो नहीं मिला है तो मैं हो सके तो इसको रेटर्न करुंगा तो दोस्तों यह माने लिया अगई आपको लिंक चेस का तो डिस्रिप्शन में आपको मिल जाएगा आप वहां से खरीद सकते हैं आपको फिलिपकार्ट एमेजोन दोनों का लिंक दे दूँगा आप जहां को सस्ता पड़े वहां से आप खरीद सकते हैं यह रही बात हमारे किचंद फैन के बारे में अगर आपक झाल में आपको लिंक बारे में आपको लिंक दारे करो लिए यह रखके जया आपको लिए टुटर आपको लिए हैं आपको झाल झाल झाल